हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए विज्ञान के यहाँ पे पहले model paper को सॉल्व करेंगे। इस model paper में यहाँ पे 48 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न है जो 2021 बोर्ड एग्जाम के लिए काफी ही महत्वपूर्ण है। तो आप लोग एक भी प्रश्न को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और 48 प्रश्नों में से जो भी प्रश्न आपको याद नहीं होगा उसे नोटबुक पर लिख के जरूर याद कीजिएगा। तो चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिए ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो आइए शुरू करते हैं यहाँ पे पहले नंबर प्रश्न से। पहला प्रश्न यहाँ पे देखिए, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होता है। इसमें से पहचानना है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है। ए ऑप्शन है डायोप्टर, बी ऑप्शन है एंगस्ट्रॉम, सी ऑप्शन है ल्यूमेन, डी ऑप्शन है यहाँ पे लक्स। तो यहाँ पे आपको बताना है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है। तो लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है, डायोप्टर होता है। और डायोप्टर को किससे सूचित किया जाता है, तो डायोप्टर को डी से सूचित किया जाता है। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है। आइए देखते हैं यहाँ पे दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न यहाँ पे प्रकाश के किरणों के समूह को कहते हैं। यहाँ पे काफी ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये कि प्रकाश के किरणों के समूह को क्या कहते हैं। ए ऑप्शन है यहाँ पे प्रकाश स्रोत, बी ऑप्शन है किरण पुंज, सी ऑप्शन है प्रदीप्त, डी ऑप्शन है प्रकीर्णन। तो प्रकाश के किरणों के समूह को क्या बोला जाता है, तो किरण पुंज बोला जाता है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए तीन नंबर प्रश्न है, किसी माध्यम में छोटे छोटे कणों के निलंबन को कहा जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पे कोलाइड, बी ऑप्शन है पुंज, सी ऑप्शन है प्रकाश, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो किसी माध्यम में छोटे छोटे कणों के निलंबन को क्या कहा जाता है, तो कोलाइड कहा जाता है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए चार नंबर प्रश्न है, मानव शरीर का प्रतिरोध कितना होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि जो मानव शरीर का प्रतिरोध होता है वो कितना होता है। ए ऑप्शन यहाँ पे 50 ओम से लेकर 100 ओम तक, बी ऑप्शन है 100 ओम से लेकर 150 ओम तक, सी ऑप्शन है यहाँ पे 150 ओम से 200 ओम तक, डी ऑप्शन है 200 ओम से यहाँ पे 300 ओम तक। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न है मानव शरीर का प्रतिरोध कितना होता है, तो मानव शरीर का प्रतिरोध यहाँ पे 50 से लेकर 100 ओम के बीच में होता है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न। पांच नंबर प्रश्न है, किसी बल्ब से 200 वोल्ट पर 2 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है तो फिलामेंट का प्रतिरोध होगा। यहाँ पे आपको क्या निकालना है, फिलामेंट का प्रतिरोध निकालना है। तो ये कैसे निकलेगा, तो इसके लिए यहाँ पे फॉर्मूला होता है एक ओम का नियम है V equal to I R, तो इसी से हमको निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए हम लोग को प्रतिरोध निकालना है और यहाँ पे देखिए वोल्ट कितना दिया है, यहाँ पे 220 वोल्ट दिया है और यहाँ पे धारा कितना दिया है, 2 एम्पियर का धारा प्रवाहित हो रहा है। तो बस आपको यहाँ पे रख देना है। तो यहाँ पे देखिए V का मान कितना है, तो यहाँ पे 220 वोल्ट है, तो यहाँ पे लिख देंगे 220 वोल्ट।
बराबर है तो यहाँ पे बराबर कर देंगे। आई का मान कितना है यहाँ पे, यानी धारा का मान कितना बह रहा है तो दो एम्पियर बह रहा है, तो यहाँ पे दो एम्पियर लिख देंगे और गुणे यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आर है तो यहाँ पे आर, आर ही होता है यानी प्रतिरोध, इसी को आर बोला जाता है। तो यहाँ पे हमको आर निकालना है, तो यहाँ पे देखिए आर में दो एक गुणा कर रहा है तो इधर आके भाग कर गया, यानी 220 वोल्ट बटा यहाँ पे क्या हो जाएगा दो एम्पियर बराबर इधर क्या बच जाएगा हम लोग का आर हो जाएगा। 220 को जब हम दो से कटाएंगे तो कितना बार में कटेगा, 110 बार में कटेगा, यानी 110 क्या हो जाएगा यहाँ पे ओम हो जाएगा। आर का मान यानी प्रतिरोध कितना निकल जाएगा यहाँ पे 110, जो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए छह नंबर प्रश्न है, आर ओम वाले प्रतिरोध प्रतिरोध एन प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध होगा। बोल रहा है कि यहाँ पे आर ओम प्रतिरोध वाले एन प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध क्या होगा। ए ऑप्शन यहाँ पे आर बटा एन, बी ऑप्शन यहाँ पे एन बटा आर, सी ऑप्शन है यहाँ पे N into R, D option है इनमें से कोई नहीं। तो आर ओम प्रतिरोध वाले एन प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में जोड़ने पर उसका तुल्य प्रतिरोध क्या होगा, यहाँ पे एन इंटू are होगा, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सात नंबर प्रश्न है कि ओम के नियम निहित है। ओम के नियम इसमें से किसमें निहित है? ए ऑप्शन है भी, भी आर बराबर आई में, बी ऑप्शन यहाँ पे V equal to I R में, सी ऑप्शन है आई भी इक्वल टू are में, यहाँ पे डी ऑप्शन है आर इक्वल टू भी में। तो अभी हम आपको बता भी चुके हैं कि ओम के नियम में निहित होता है, किसमें निहित है, तो V equal to I R में निहित है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे आठ नंबर प्रश्न। आठ नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक है। यहाँ पे विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक बताना है। ए ऑप्शन है यहाँ पे एम्पियर, बी ऑप्शन है वोल्ट, सी ऑप्शन है ओम, डी तो यहाँ पे कट गया है। तो यहाँ पे देखिए विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक क्या होता है, तो विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और एम्पियर को किससे सूचित किया जाता है, तो एम्पियर को ए से सूचित किया जाता है, तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है। आइए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए नौ नंबर प्रश्न है, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को कहते हैं। यहाँ पे काफी ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं। ए ऑप्शन है जनित्र, बी ऑप्शन है गैल्वेनोमीटर, सी ऑप्शन है एमीटर, डी ऑप्शन है यहाँ पे मोटर। तो विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहा जाता है, तो इसे क्या बोला जाता है, यहाँ पे जनित्र बोला जाता है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। विद्युत धारा करने वाली युक्ति को जनित्र कहा जाता है। आइए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, दस नंबर प्रश्न है, निर्गत किरण एवं अभिलंब के बीच के कोण को कहते हैं। काफी बार ये भी प्रश्न हम आपको बता चुके हैं। ए ऑप्शन है आपतन कोण, बी ऑप्शन है परावर्तन कोण, सी ऑप्शन है निर्गत कोण, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो जो निर्गत किरण होती है और जो अभिलंब होता है उसके बीच जो कोण बनता है, ये निर्गत किरण होती है और ये अभिलंब होता है, इसके बीच में जो कोण बनता है उसे क्या बोला जाता है, यहाँ पे परावर्तन कोण बोला जाता है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। और आपतित किरण और अभिलंब के बीच जो भी कोण बनता है उसे आपतन कोण बोला जाता है। आइए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, एक मीटर वाले फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता होगी। यहाँ पे निकालना है कि एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता क्या होगी। तो यहाँ पे पावर निकालना है तो P equal to क्या होता है, वन बाई एफ होता है। तो यहाँ पे जो एफ होता है वो मीटर में होना चाहिए, अगर मीटर में नहीं होगा, अगर सेंटीमीटर में होगा तो उसको मीटर में बदलना पड़ेगा, लेकिन एफ हमेशा मीटर में ही रहेगा। तो यहाँ पे मीटर में ही दिया है तो इसको कुछ भी नहीं चेंज करना है। यहाँ पे फोकस दूरी कितना दिया है, एक मीटर बस आपको रख देना है। P equal to one बटा यहाँ पे कितना, एक मीटर यहाँ पे दिया है। तो एक बटा एक इक्वल टू कितना हो जाता है यहाँ पे, एक डायोप्टर। यानी यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता क्या होगी, यहाँ पे एक डायोप्टर होगी, क्योंकि लेंस की जो क्षमता का एसआई मात्रक होता है वो क्या होता है, यहाँ पे डायोप्टर होता है। डायोप्टर को किससे सूचित किया जाता है, यहाँ पे डी से सूचित किया जाता है। आइए देखते हैं यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न। बारह नंबर प्रश्न है, सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी होती है। इसमें बताना है कि सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी यहाँ पे पूछा है कितनी होती है। ए ऑप्शन है दस सेंटीमीटर, बी ऑप्शन है पंद्रह सेंटीमीटर, सी ऑप्शन है बीस सेंटीमीटर, डी ऑप्शन है यहाँ पे पच्चीस सेंटीमीटर। जितने भी हम आपको यहाँ पे प्रश्न करवा रहे हैं वो पहले के हम लोग कर चुके हैं। आप लोग बस यहाँ पे अपना प्रैक्टिस सेट कीजिए और यहाँ पे अपना मॉडल सेट दीजिए और यहाँ पे आप लोग बताइएगा कि 48 प्रश्न में से आप कितना सही किए। बोर्ड में पूरा 48 प्रश्न पूछेगा आपसे, लेकिन उसमें से आपको 40 ही बनाना पड़ेगा। अगर 40 आपका आ जा रहा है तो समझिए आपका पूरा नंबर इसमें मिलेगा ऑब्जेक्टिव में। अगर आपका 40 बन जा रहा है सही सही तो समझिए कि आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी हो गई है। यहाँ पे देखिए समान आंख के लिए स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी कितना होता है तो 25 सेंटीमीटर होता है, और अधिकतम दूरी पूछे तो वो अनंत होता है। तो आपको यहाँ पे याद रखना है। तो यहाँ पे न्यूनतम पूछा है तो 25 सेंटीमीटर होगा, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए तेरह नंबर, किस किस दृष्टि दोष के निवारण के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे बताना है कि किस दृष्टि दोष के निवारण के लिए हम अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। ए ऑप्शन यहाँ पे दीर्घ दृष्टि दोष यानी दूर दृष्टि दोष, बी ऑप्शन है निकट दृष्टि दोष, सी ऑप्शन है अबिंदुकता, डी ऑप्शन यहाँ पे जरा दृष्टि दोष। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस दृष्टि दोष के निवारण के लिए हम अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे जो निकट दृष्टि दोष होता है इसी के निवारण के लिए हम अवतल लेंस का यहाँ पे प्रयोग करते हैं, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए चौदह नंबर प्रश्न है, दूरदृष्टि दोष वाले मनुष्यों के चश्मे में होते हैं। अगर किसी व्यक्ति को दूरदृष्टि दोष हो गया तो उसमें उसके चश्मे में कौन सा लेंस यहाँ पे प्रयोग किया गया होगा? ए ऑप्शन यहाँ पे अवतल लेंस, बी ऑप्शन है उत्तल लेंस, सी ऑप्शन है बेलनाकार लेंस, डी ऑप्शन यहाँ पे समतलोत्तल लेंस। तो दूरदृष्टि दोष वाले मनुष्यों के चश्मे में कौन सा लेंस होता है? तो उत्तल लेंस होता है। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न। पंद्रह नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, लघु पतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान होता है। यहाँ पे बताना है कि जब परिपथ में लघु पतन की समस्या उत्पन्न हो जाती है तो उस समय विद्युत धारा का मान क्या होता है। ए ऑप्शन यहाँ पे बहुत कम हो जाता है, बी ऑप्शन है यहाँ पे परिवर्तित नहीं होता है, सी ऑप्शन है बहुत अधिक बढ़ जाता है, डी ऑप्शन है निरंतर परिवर्तित होते रहता है। तो यहाँ पे देखिए लघु पतन की स्थिति में क्या होता है, जो धारा का मान होता है वो अत्यधिक बढ़ जाता है, यानी बहुत ही ज्यादा धारा का मान बढ़ जाता है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सोलह नंबर प्रश्न है, गोबर गैस एक प्रकार की है। यहाँ पे बताना है कि जो गोबर गैस है वो एक प्रकार की क्या है। ए ऑप्शन है यहाँ पे प्राकृतिक गैस, बी ऑप्शन है यहाँ पे बायोगैस, सी ऑप्शन है लकड़ी, डी ऑप्शन है यहाँ पे चूल्हा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि गोबर गैस एक प्रकार की क्या है। तो गोबर गैस एक प्रकार की यहाँ पे बायोगैस है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आप लोग कॉमेंट करते रहिए और प्रैक्टिस देना भी आपके लिए, प्रैक्टिस सेट भी देना या model paper भी को भी सॉल्व करना अब आपके लिए जरूरी हो चुका है, क्योंकि मॉडल सेट यहाँ पे कीजिएगा तो आपको एक ही बार जैसे परीक्षा में पेपर आएगा उसी प्रकार के आपको वैसे ही आपको यहाँ पे भी फील होगा। तो आप लोग एक ही एक ही टाइम में इतना प्रश्न आप सॉल्व कीजिएगा तो आपके दिमाग पे प्रेशर पड़ेगा, और अभी से ही आप प्रेशर लीजिएगा तो एग्जाम हॉल होगा उसमें आपके दिमाग पे प्रेशर नहीं पड़ेगा, क्योंकि पहले से ही आप लोग प्रेशर झेले रहेंगे। तो उस समय आपको कितना भी यहाँ पे क्वेश्चन दे दिया जाएगा बोर्ड एग्जाम में, उसे अगर यहाँ पे आप लोग सॉल्व किए रहिएगा तो वहां पे आप लोग सॉल्व आसानी से कर पाइएगा। नहीं तो इधर आप लोग क्वेश्चन नहीं सॉल्व किए रहिएगा इतना, और यहाँ पे बोर्ड एग्जाम में उतना पेपर मिल जाएगा तो आपको अलग से ही प्रेशर हो जाएगा। तो इसीलिए आज से ही अपना आप क्या कीजिए, प्रेशर लेना शुरू कर दीजिए। आज से ही प्रेशर लीजिएगा तो एग्जाम हॉल आप में आपका बहुत ही अच्छा बीतेगा और आप प्रश्नों को चुटकियों में सॉल्व कर पाएंगे। आइए देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न। सत्रह नंबर प्रश्न है, कैगा नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है? जो कैगा नाभिकीय विद्युत संयंत्र है वो किस राज्य में स्थित है आपको बताना है। ए ऑप्शन है गुजरात में, बी ऑप्शन है कर्नाटक में, सी ऑप्शन है राजस्थान में, डी ऑप्शन है यहाँ पे महाराष्ट्र में। तो जो कैगा नाभिकीय विद्युत संयंत्र है वो किस राज्य में स्थित है? तो ये कर्नाटक में स्थित है। इसको भी आप लोग क्या रखिएगा, याद रखिएगा, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे 18 नंबर प्रश्न। 18 नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, अवक्षेपण अभिक्रिया से किस प्रकार का लवण प्राप्त होता है। जो अवक्षेपण अभिक्रिया होता है जिसमें प्रतिफल अवक्षेप के रूप में पृथक हो जाता है, तो वो जो अवक्षेपण होता है वो किस प्रकार का लवण होता है। ए ऑप्शन यानी यहाँ पे है क्या है, विलेय, बी ऑप्शन है यहाँ पे अविलेय, सी ऑप्शन है दोनों, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो अवक्षेपण अभिक्रिया में जो अवक्षेप प्राप्त होता है, अवक्षेप लवण प्राप्त होता है, वो कैसा होता है, तो वो अविलय होता है, वो घुलता नहीं है। यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अविलय माने वो जो घुलने वाला पदार्थ नहीं होता है उसे अविलय बोला जाता है। आइए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए 19 नंबर प्रश्न है यहाँ पे कि बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है। जो खाने वाला सोडा होता है उसका रासायनिक नाम यहाँ पे आपको बताना है। ए ऑप्शन है सोडियम कार्बोनेट, बी ऑप्शन है sodium hydrogen carbonate, C option है यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट, डी ऑप्शन है यहाँ पे कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। तो जो यहाँ पे देखिए बेकिंग सोडा यानी जो खाने वाला सोडा होता है उसका नाम क्या होता है, सोडियम बाइकार्बोनेट होता है। अगर बाई नहीं दिया हो कि सोडियम बाइकार्बोनेट ये ऑप्शन में नहीं दिया हो तो आप यहाँ पे बी वाले को टिक लगाएंगे, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट ये भी होता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो धोने वाला सोडा होता है उसका नाम क्या होता है, यहाँ पे सोडियम कार्बोनेट होता है, तो ये भी आपको याद रखना है। आइए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न बीस नंबर, बीस नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, अयस्क से धातु का निष्कर्षण तथा उसका परिष्कर्षण कर उपयोगी बनाने के प्रक्रम को क्या कहते हैं। ए ऑप्शन यहाँ पे धात्विक, बी ऑप्शन है धातुक्रम, सी ऑप्शन है अधातुशाला, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग 48 प्रश्न देखिएगा और आज हमें कमेंट करके बताइएगा कि आप 48 में से कितना आप सही किए। ये एक टेस्ट ही की तरह है, तो आप लोग पहली बार आप हमको बताइएगा कि model paper में आप 48 में से कितना सही किए। और जिन बच्चों का यहाँ पे 40 प्लस आएगा तो समझ लीजिए उनका जो है तैयारी उनकी अच्छी दिशा में चल रही है, और 40 से कम जिनका आ रहा है तो समझ लीजिए कि अभी उनको पढ़ने की जरूरत है। तो यहाँ पे देखिए 20 नंबर प्रश्न प्रश्न है यहाँ पे कि अयस्क से धातु का निष्कर्षण तथा उसका परिष्कर्षण कर उपयोगी बनाने के प्रक्रम को हम लोग क्या बोलते हैं, तो उसे हम लोग धातु क्रम बोलते हैं। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए 21 नंबर प्रश्न है, नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। नवीकरणीय ऊर्जा जो कभी खत्म नहीं होगा उसका यहाँ पे कौन सा स्रोत है। ए ऑप्शन है नाभिकीय ऊर्जा, बी ऑप्शन है सौर ऊर्जा, सी ऑप्शन है यहाँ पे देखिए कोयले से प्राप्त ऊर्जा, डी ऑप्शन है प्राकृतिक गैस से प्राप्त ऊर्जा। तो यहाँ पे देखिए नाभिकीय ऊर्जा भी खत्म हो जाएगा एक दिन, कोयला भी एक दिन खत्म हो जाएगा, प्राकृतिक गैस भी एक दिन खत्म हो जाएगा, क्योंकि इन सभी का यहाँ पे भंडारण है वो एक निश्चित है, वो एक ना एक दिन क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए जो सौर ऊर्जा है वो पृथ्वी के साथ ही खत्म होगा, जब पृथ्वी खत्म होगा उस दिन वो भी खत्म हो जाएगा, तो ये कभी खत्म होने वाला नहीं है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। जो सौर ऊर्जा होगा यहाँ पे नवीकरणीय ऊर्जा होगा। ये देखते हैं यहाँ पे 22 नंबर प्रश्न, 22 नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। इसमें से अब आपको पहचानना है कि कौन अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। यहाँ पे देखिए ए ऑप्शन है जीवाश्म ईंधन, जीवाश्मी ईंधन, बी ऑप्शन यहाँ पे सौर ऊर्जा, सी ऑप्शन है पवन ऊर्जा, डी ऑप्शन यहाँ पे विद्युत ऊर्जा। तो यहाँ पे अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत कौन सा है? तो जो जीवाश्म ईंधन है ये क्या होगा, एक ना एक दिन क्या होगा, ये खत्म हो जाएगा, इसलिए अनवीकरणीय हो गया, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। जो सौर ऊर्जा होगा ये भी नहीं खत्म हो पाएगा, और पवन ऊर्जा ये भी नहीं खत्म होगा, और यहाँ पे विद्युत ऊर्जा जल से जो ऊर्जा बनता है वो ये भी नहीं खत्म होगा। खत्म कौन होगा यहाँ पे, जीवाश्मी ईंधन। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे अनवीकरणीय ऊर्जा हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे तेईस नंबर प्रश्न। तेईस नंबर प्रश्न है एक उत्तम ईंधन है, इसमें से आपको पहचानना है कि कौन एक उत्तम ईंधन है। ए ऑप्शन है कोयला, बी ऑप्शन है लकड़ी, सी ऑप्शन है पेट्रोलियम, डी ऑप्शन है यहाँ पे जैव गैस। तो यहाँ पे आपको बताना है कि एक उत्तम ईंधन कौन सा है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि उत्तम ईंधन कौन सा है। तो यहाँ पे देखिए जो जैव गैस है यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक उत्तम ईंधन होगा, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए 24 नंबर काफी महत्वपूर्ण है। निम्न में से किसे हाइड्रोजन कार्बन के तीन आबंध है, इसमें से बताना है कि निम्न में से किस हाइड्रोकार्बन के तीन आबंध है। ए ऑप्शन यहाँ पे C H four, B option यहाँ पे C two H six, C option यहाँ पे C three H four, D option यहाँ पे सी थ्री एच एट। तो निम्न में से किस हाइड्रोकार्बन के तीन आबंध है, तो जो यहाँ पे आपको दिख रहा है सी थ्री एच फोर, इसी के क्या होते हैं, तीन आबंध होते हैं, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए 25 नंबर प्रश्न है, चीनी का रासायनिक सूत्र क्या है। यहाँ पे इसमें से पहचानना है कि जो चीनी होता है उसका रासायनिक सूत्र क्या होता है। ए ऑप्शन यहाँ पे C H three C double O H, B option यहाँ पे सी टू एच बारह ओ सिक्स, सी ऑप्शन है यहाँ पे सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, और यहाँ पे डी ऑप्शन है C H three C H O. तो यहाँ पे देखिए चीनी का रासायनिक सूत्र क्या होता है, सी बारह एच यहाँ पे बाईस ओ इलेवन, ये क्या होता है यहाँ पे चीनी का रासायनिक सूत्र होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और ये प्रश्न काफी बार बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न 26 नंबर, 26 नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए हीलियम परमाणु के बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। जो हीलियम परमाणु है उसके बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं आपको बताना है। तो जो हीलियम होता है उसका यहाँ पे देखिए परमाणु संख्या कितना होता है, दो होता है। और यहाँ पे देखिए जो पहला कक्षा होता है उसमें कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, यहाँ पे दो ही होते हैं। तो इसको अंतिम वाला बोलिए या पहला बोलिए, एक ही यहाँ पे क्या बनेगा, कक्षा बनेगा, और उसमें कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, दो होंगे, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए 27 नंबर प्रश्न है यहाँ पे कि स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। जो स्वपोषी पोषण होता है स्वपोषी पोषण किसमें होता है? तो जो हरे पेड़ पौधे होते हैं वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, इसीलिए हरे पेड़ पौधे को यहाँ पे स्वपोषण पोषी कहा जाता है। और जो स्वपोषी पोषण होता है उसमें क्या आवश्यक होता है? तो यहाँ पे दिया है CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड, बी ऑप्शन है क्लोरोफिल, सी ऑप्शन यहाँ पे सौर प्रकाश, डी ऑप्शन है सभी। तो स्वपोषी के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की भी जरूरत पड़ता है, क्लोरोफिल की भी जरूरत पड़ता है और सौर प्रकाश की भी जरूरत पड़ता है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए 28 नंबर प्रश्न है, कवक में पोषण की कौन सी विधि होती है? जो कवक होते हैं उसमें पोषण की कौन सी विधि होती है, यानी जो कवक होते हैं वो कौन सी विधि के द्वारा अपना भोजन ग्रहण करते हैं? ए ऑप्शन है स्वपोषी, बी ऑप्शन यहाँ पे मृतजीवी, सी ऑप्शन है समभोजी, डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो यहाँ पे देखिए जो कवक होता है उसमें पोषण की कौन सी विधि पाई जाती है? तो इसमें मृतजीवी पोषण पाया जाता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे उनतीस नंबर प्रश्न। उनतीस नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए क्लोरोफिल वर्णक का रंग है। इसमें से आपको बताना है कि जो क्लोरोफिल वर्णक होता है उसका रंग कैसा होता है। ए ऑप्शन है यहाँ पे हरा, बी ऑप्शन है यहाँ पे नीला, सी ऑप्शन है लाल, डी ऑप्शन है यहाँ पे सफेद। तो क्लोरोफिल वर्णक का यहाँ पे रंग कैसा होता है? तो इसका रंग कैसा होता है? हरा होता है। इसीलिए जो पेड़ पौधों की यहाँ पे पत्तियां होती हैं वो हरा किसके कारण से दिखाई देती हैं? तो क्लोरोफिल के कारण ही दिखाई देती हैं, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए तीस नंबर प्रश्न है, पायरुवेट के विखंडन से यह कार्बन डाई यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड जल तथा ऊर्जा देता है, यह क्रिया होती है। यहाँ पे बताना है कि पायरुवेट के विखंडन से क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, जल और ऊर्जा देता है, ये पायरु, पायरुवेट का जब विखंडन होता है। तो ये जो पायरुवेट का विखंडन होता है यह क्रिया किसमें होता है आपको यहाँ पे बताना है। ए ऑप्शन यहाँ पे कोशिका द्रव्य में, बी ऑप्शन है माइटोकॉन्ड्रिया में, सी ऑप्शन है हरित लवक में, डी ऑप्शन है यहाँ पे केंद्रक में। तो पायरुवेट का विखंडन कहाँ पे होता है? तो ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी ही महत्वपूर्ण था ये भी प्रश्न। आइए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न इकतीस नंबर। इकतीस नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, यदि हमारे आहार में आयोडीन की कमी है तो किस रोग की होने की संभावना है? यहाँ पे बताना है कि यदि हमारे शरीर में आयोडीन की कमी हो जाए तो हमें किस रोग की होने की संभावना है। ए ऑप्शन है ग्वाइटर, बी ऑप्शन है गलगंड, सी ऑप्शन है घेंगा। तो ये तीनों जो रोग है ये होने के यहाँ पे संभावना है, यानी यहाँ पे डी यानी सभी क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आयोडीन की कमी से ये सभी रोग होता है, घेंघा रोग, गलगंड रोग और ग्वाइटर रोग, ये सभी क्या होता है, आयोडीन की कमी से होता है। आइए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए बत्तीस नंबर प्रश्न है, यहाँ पे एस्ट्रोजन स्रावित होता है। जो एस्ट्रोजन होता है वो कहाँ से स्रावित होता है? ए ऑप्शन है वृषण के द्वारा, बी ऑप्शन है अंडाशय के द्वारा, सी ऑप्शन है लैंगरहैंस की द्वीपिकाओं के द्वारा, डी ऑप्शन है थायराइड द्वारा। तो जो एस्ट्रोजन होता है वो मादा लिंग हार्मोन होता है और ये कहाँ से स्रावित होता है? तो ये अंडाशय से स्रावित होता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न तैंतीस नंबर तैंतीस नंबर प्रश्न है, मनुष्यों में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? यहाँ पे बना, बताना है आपको कि मनुष्यों में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है। ए ऑप्शन है सेरिबेलम, बी ऑप्शन है सेरिब्रम, सी ऑप्शन है थायराइड, डी ऑप्शन यहाँ पे पिट्यूटरी। तो यहाँ पे मनुष्यों में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? तो सेरिब्रम के द्वारा होता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, आवर्त सारणी के उदग्र स्तंभों को क्या कहा जाता है? जो आवर्त सारणी के जो ये उदग्र स्तंभ होते हैं इसे क्या कहा जाता है, आपको यहाँ पे बताना है। तो आवर्त सारणी के जो उदग्र स्तंभ होते हैं उसे क्या कहा जाता है? वर्ग कहा जाता है। और वर्गों की संख्या कितनी होती है? अठारह होती है। तो ये भी आपको साथ में याद रखना है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आवर्त सारणी के उदग्र स्तंभों को क्या कहा जाता है? तो वर्ग कहा जाता है। अगर इसी में पूछ दे कि क्षैतिज, यहाँ पे क्षैतिज स्तंभों को क्या कहा जाता है, तो क्षैतिज स्तंभों को क्या बोला जाता है, यहाँ पे आवर्त बोला जाता है। और इस, इसकी संख्या कितनी होती है? तो सात होती है। तो ये भी प्रश्न पूछते रहता है, तो ये भी आपको क्या करना है, याद रखना है। आइए देखते हैं यहाँ पे पैंतीस नंबर प्रश्न। पैंतीस नंबर प्रश्न है यहाँ पे कि आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के सदस्य हैं। यहाँ पे बताना है कि आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के सदस्य कौन कौन से हैं। ए ऑप्शन है यहाँ पे कौन से होते हैं? ए ऑप्शन है अम्लीय धातु, बी ऑप्शन है क्षारीय धातु, सी ऑप्शन है अक्रिय गैस, डी ऑप्शन है यहाँ पे मिश्र धातु। तो आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के सदस्य हैं तो यहाँ पे कौन से हैं? तो क्षारीय धातु होते हैं, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए छत्तीस नंबर प्रश्न है, भारत सरकार ने बाघ संरक्षण योजना कब प्रारंभ की थी? यहाँ पे बताना है कि जो भारत सरकार है वो बाघ संरक्षण योजना कब प्रारंभ की थी। ए ऑप्शन है उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में, बी ऑप्शन है 1970 ईस्वी में, सी ऑप्शन है उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में, डी ऑप्शन है उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी कि भारत सरकार ने बाघ संरक्षण योजना कब प्रारंभ की थी, तो ये 1970 ईस्वी में किए थे, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। 1970 यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सैंतीस नंबर प्रश्न है, कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? यहाँ पे बताना है कि कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया को, बी ऑप्शन है एटीपी को, सी ऑप्शन है नेफ्रॉन को, डी ऑप्शन यहाँ पे ऑक्सी श्वसन को। तो यहाँ पे देखिए कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है, तो कोशिका के पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। ये आपको यहाँ पे याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है, तो लाइसोसोम को कहा जाता है। तो ये भी आपको क्या करना है, याद रखना है। आइए देखते हैं यहाँ पे अड़तीस नंबर प्रश्न।
अड़तीस नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, किस प्रकार के जनन में जनक के शरीर से नलिका निकलती है? ए ऑप्शन यहाँ पे मुकुलन में, बी ऑप्शन यहाँ पे विखंडन में, सी ऑप्शन है अपखंडन में, डी ऑप्शन यहाँ पे बीजाणु जनन में। तो किस प्रकार के जनन में जनक के शरीर के से नलिका निकलती है? तो मुकुलन में निकलती है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न उनतालीस नंबर, उनतालीस नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, मनुष्यों में वृक्क संबंधित है। जो मनुष्यों में वृक्क होता है वो किससे संबंधित होता है? ए ऑप्शन है पोषण से, बी ऑप्शन है श्वसन से, सी ऑप्शन है उत्सर्जन से, डी ऑप्शन है परिवहन से। तो मनुष्यों में वृक्क किससे संबंधित होता है ये आपको बताना है। तो ये किससे संबंधित होता है? उत्सर्जन से संबंधित होता है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो मनुष्य का उत्सर्जी पदार्थ होता है, मनुष्यों के शरीर का जो उत्सर्जी पदार्थ होता है वो कौन सा होता है? तो वो होता है यूरिया। तो आपको यहाँ पे याद रखना है। आइए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न चालीस नंबर, चालीस नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड भी आवश्यक है, क्लोरोफिल भी आवश्यक है, सूर्य का प्रकाश भी आवश्यक है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन यानी सभी क्या है आवश्यक है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए इकतालीस नंबर प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन बाहर निकलता है। जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है उसमें जो ऑक्सीजन होता है वो बाहर किससे अलग होकर निकलता है? ए ऑप्शन यहाँ पे जल से, बी ऑप्शन है CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड से, सी ऑप्शन है ग्लूकोज से, डी ऑप्शन यहाँ पे डिक्टियोजोम से। तो यहाँ पे देखिए प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन बाहर निकलता है तो किससे निकलता है? तो ये जल से अलग होकर यानी जल से टूटकर निकलता है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न बयालीस नंबर, बयालीस नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है? इसमें से आपको पहचानना है कि कौन पादप हार्मोन है। ए ऑप्शन है इंसुलिन, बी ऑप्शन है थायरोक्सिन, सी ऑप्शन है यहाँ पे एस्ट्रोजन, डी ऑप्शन है यहाँ पे साइटोकाइनिन। तो निम्न में से कौन पादप हार्मोन है आपको बताना है। तो यहाँ पे देखिए जो साइटोकाइनिन होता है ये क्या होता है, यहाँ पे पादप हार्मोन होता है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। और जो इंसुलिन होता है, एस्ट्रोजन होता है और यहाँ पे जो थायरोक्सिन होता है ये मानव का यहाँ पे हार्मोन है, लेकिन यहाँ पे जो साइटोकाइनिन है ये क्या है, यहाँ पे पेड़ पौधों का यानी यहाँ पे हार्मोन है, पादप का हार्मोन है साइटोकाइनिन। आइए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न तिरालीस नंबर, तिरालीस नंबर प्रश्न देखिए, दो तंत्रिकाओं कोशिका के मध्य खाली स्थान को कहते हैं। ए ऑप्शन यहाँ पे द्रुमिका, बी ऑप्शन है सिनेप्टिक सिनेटिक दरार, सी ऑप्शन है एक्सोन, डी ऑप्शन यहाँ पे आवेग। तो दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को क्या कहा जाता है? तो इसे सिनेटिक दरार बोला जाता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए चौवालीस नंबर प्रश्न है यहाँ पे कि फूलों में नर प्रजनन अंग होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि जो फूलों में नर प्रजनन अंग होते हैं वो कौन होते हैं। ए ऑप्शन है यहाँ पे पुंकेसर, बी ऑप्शन है अंडप, सी ऑप्शन है वर्तिकाग्र, डी ऑप्शन यहाँ पे वर्तिका। तो फूलों में नर प्रजनन अंग कौन से होते हैं आपको बताना है। तो फूलों में नर प्रजनन अंग पुंकेसर होते हैं, यानी यहाँ पे बी, यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न 45 नंबर, 45 नंबर प्रश्न है यहाँ पे कि द्विखंडन होता है। द्विखंडन किसमें होता है आपको बताना है। ए ऑप्शन है यहाँ पे अमीबा में, बी ऑप्शन यहाँ पे पैरामीशियम में, सी ऑप्शन यहाँ पे लिस्मेनिया में, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो बताना है कि द्विखंडन किसमें होता है, तो द्विखंडन किसमें होता है, अमीबा में होता है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे छियालीस नंबर प्रश्न, छियालीस नंबर प्रश्न है यहाँ पे देखिए अनुवांशिकी का पिता किसे कहा जाता है। ए ऑप्शन है मेंडल को, बी ऑप्शन है डार्विन को, सी ऑप्शन है अरस्तु को, डी ऑप्शन यहाँ पे हेल्डन को। यहाँ पे बताना है कि अनुवांशिकी का पिता किसे कहा जाता है, तो अनुवांशिकी का पिता किसे कहा जाता है, मेंडल को कहा जाता है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और मेंडल ने किस पौधे का चुनाव किया था, तो वो यहाँ पे मटर के पौधे का यहाँ पे चुनाव किया था। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सैंतालीस नंबर प्रश्न है, निम्नांकित में से किस, कि यहाँ पे देखिए निम्नांकित में से किसे आप उपभोक्ता की श्रेणी में रखेंगे। ए ऑप्शन यहाँ पे हरे पेड़ पौधे, बी ऑप्शन यहाँ पे नील हरित शैवाल, सी ऑप्शन है जंगली जानवर, सी ऑप्शन है फूल और पत्ते। तो निम्नांकित में से आप उपभोक्ता की श्रेणी में किसे रखेंगे, तो ये जो जंगली जानवर है इसे आप क्या रखेंगे, उपभोक्ता की श्रेणी में रखेंगे, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अड़तालीस नंबर प्रश्न, अड़तालीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन एक जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित होने वाला पदार्थ है। इसमें से आपको बताना है कि वो कौन है जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित होने वाला पदार्थ है। ए ऑप्शन यहाँ पे सूखे घास पत्ते, बी ऑप्शन है पॉलिथीन गैस, सी ऑप्शन है रबड़, डी ऑप्शन है यहाँ पे प्लास्टिक की बोतलें। तो निम्नलिखित में से कौन एक जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित होने वाला पदार्थ है, जो जो सूखे घास पत्ते होते हैं वो यहाँ पे अपघटित होने वाले यानी जैविक प्रक्रम द्वारा यानी सामान्य प्रक्रम द्वारा अपघटित होने वाले पदार्थ हैं, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये था हमारे 48 महत्वपूर्ण यहाँ पे ऑब्जेक्टिव प्रश्न, जिसमें से 48 देगा अगर आपके बोर्ड एग्जाम में तो उसमें से आपको 40 ही बनाना है, 8 आपको क्या करना है यहाँ पे छोड़ देना है। और यहाँ पे देखिए क्या होगा कि क्या होगा अगर आपका यहाँ पे 40 में से 40 अगर आ रहा है, 48 में से 40, तो समझिए आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है। और ऐसी तैयारी आप लास्ट तक रखिएगा तो आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी होगी और बोर्ड एग्जाम में बहुत ही अच्छे नंबर आएंगे। और यहाँ पे देखिए अगर जिन बच्चों का यहाँ पे 40 से कम आ रहा है तो आप लोग क्या कीजिए और मन लगा के पढ़ाई कीजिए, क्योंकि बोर्ड में पूरे के पूरे नंबर लाना है और काफी अच्छे नंबर लाना है और अपना नाम को रोशन करना है, बस यही है। यहाँ पे देखिए होमवर्क प्रश्न है ये, कि मनुष्यों का प्रमुख उत्सर्जी अंग कौन सा है। इसमें से पहचानना है कि मनुष्यों का प्रमुख उत्सर्जी अंग कौन सा है। ए ऑप्शन है रक्त, बी ऑप्शन है श्वेत ग्रंथि, सी ऑप्शन है वृक्क, डी ऑप्शन है यहाँ पे अग्नाशय। तो जो भी यहाँ पे ऑप्शन आपको सही लगे वो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और आप यहाँ पे जरूर बताइएगा कि आप 48 में से कितना सही किए हैं। और यहाँ पे देखिए वीडियो को ला, ये लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अपने भाई अपने बहनों के पास जो दसवीं की तैयारी करते हैं उनके पास ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। Thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। आठ बजे क्रैश कोर्स वाले Class में आप लोग जरूर आइएगा। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.